नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज के VIDEO LECTURE में हम कुछ ऐसे हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे, जैसे कि स्किन के ऊपर इस तरह से गंभीर इन्फेक्शन हो गया है। फिर दूसरी हम कंडीशन देखें तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि इस तरह से रेडनेस देखने को मिल रही है पूरे लेग्स के एरिया में और स्किन के ऊपर इन्फेक्शन देखने को मिल रहा है कि जिसको हम डर्मेटाइटिस हुआ ऐसा कहते हैं। तो यहाँ पे आप जो देख रहे हैं कि पूरी चेस्ट के ऊपर इस तरह से रेड कलर के पैचेस जैसे बन रहे हैं और वहाँ पे सूजन आ जाती है और पेशेंट को काफ़ी ज़्यादा जो है वो इचिंग होती है। फिर ल्यूपस की बीमारी हो जाती है कि जिसके अंदर यहाँ पे जो हम देख रहे हैं उस तरह से स्किन के ऊपर स्पेशली चिक्स जो होते हैं गाल के आसपास, जो नाक होता है उसके ऊपर, आँखों के ऊपर इस तरह से रेडनेस और स्वेलिंग देखने को मिलती है स्किन के ऊपर। फिर एक और स्किन की समस्या कि जिसको हम कहते हैं सोराइसिस का रोग होना, तो ये प्रॉब्लम भी सॉल्व करेगा हमारा ये टैबलेट। फिर जो गंभीर स्किन इन्फेक्शंस हो जाते हैं इस तरह से कि वहाँ पे पस फॉर्मेशन भी बन जाती है, सूजन भी हो जाती है। फिर लाइकेन प्लेनस की जो त्वचा हो जाती है, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं पिक में, तो ऐसा स्किन के ऊपर जो है वो देखने को मिलता है कि जिसको हम मेडिकल टर्म्स में लाइकेन प्लेनस कहते हैं। फिर गठिया संबंधी विकार भी हो रहे हैं कि जिसको हम आर्थराइटिस का प्रॉब्लम कहते हैं, तो वो बॉडी के किसी भी जगह पे आपको अफेक्ट कर सकता है ये आर्थराइटिस का प्रॉब्लम। और टेनिस एल्बो का जो दर्द हो रहा है पेशेंट को, तो उसमें भी हमारी ये मेडिसिन यूज़ की जाएगी। और शरीर में सूजन हो गई है और इस तरह से रेडनेस हो रही है स्किन इन्फेक्शन के कारण, तो ये सभी हेल्थ प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाली बहुत अच्छी टैबलेट के बारे में डिटेल में सीखते हैं आज के लेक्चर में और जानेंगे केनाकॉर्ट फॉर टैबलेट के बारे में कि जो गंभीर से गंभीर स्किन इन्फेक्शन और सूजन की जो कंडीशन होती है उसको ठीक करने के लिए यूज़ की जाती है। तो ये सब अलग-अलग चैप्टर्स की हम स्टडी करेंगे आज के लेक्चर में केनाकॉर्ट टैबलेट के बारे में और डिटेल में उसका जो है वो रिव्यू करते हैं। तो शुरुआत करते हैं बेसिक से। तो केनाकॉर्ट फॉर टैबलेट जो है वो ऐसी क्लास की मेडिकेशन है कि जिसको हम कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स कहते हैं, मतलब कि ये स्टेरॉइड क्लास की मेडिकेशन है। केनाकॉर्ट जो है उसका ब्रांड नेम हो गया और उसके अंदर जो सॉल्ट कंपोजिशन है उसकी हम बात करें तो ट्रायमसिनोलोन जो है वो उसके अंदर प्रेजेंट है कि जिसकी चार मिलीग्राम स्ट्रेंथ रहेगी एक टैबलेट के अंदर। मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो एबॉट उसके मैन्युफैक्चर है और ट्रायमसिनोलोन के बारे में मैं आपको थोड़ा और बताऊँ तो ये एक पॉपुलर कॉर्टिकोस्टेरॉइड ड्रग है कि जो बहुत सारी इन्फ्लेमेटरी कंडीशन को ठीक करने के लिए यूज़ की जाती है। स्पेशली स्किन रिलेटेड जो इन्फ्लेमेटरी कंडीशन है उसको ठीक करने के लिए ये एक बहुत अच्छी मेडिसिन के तौर पे हम यूज़ कर सकते हैं।
तो एबर्ट उसके मैन्युफैक्चर है और एबर्ट के बारे में मैं बताऊँ तो एक अमेरिकन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है कि जिसकी इंडिया में हेड ऑफिस जो है वो मुंबई में है। तो ऐसे ही आपको बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है, उनके उपचार, उनमें कौन सी दवाइयाँ यूज़ होती है, तो आप हमारी बुक जो है उसको ज़रूर से परचेस कर सकते हैं। तो ये बुक को लेने के लिए आप ये वाले नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस के अंदर पूरी कलर प्रिंटेड बुक जो है वो आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे आप बुक की जो डिटेल जो है वो देख सकते हैं। तो अब टॉपिक पे वापस आते हैं। तो ये जो मेडिसिन है वो अलग अलग एलर्जिक जो डिसऑर्डर्स होते हैं, स्पेशली स्किन के ऊपर जो एलर्जिक रिएक्शंस हो जाती है उसको ठीक करेगा। फिर जो अल्सरेटिव कोलाइटिस है, आर्थराइटिस है, ल्यूपस की प्रॉब्लम, सोराइसिस एंड जो ब्रीथिंग डिसऑर्डर्स होते हैं उसको ठीक करने के लिए कैनाकॉट को प्रिस्क्राइब किया जाता है। अब उसके लेबल के बारे में अच्छे से समझ ले तो ये जो है वो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है, यहाँ पे आर एक्स लिखा हुआ है। फिर कैनाकॉट फॉर जो है उसका ब्रांड नेम है। सॉल्ट कंपोजिशन जो है वो ट्राइएम्सिनोलोन की जो इंडियन फार्माकोपिया के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग टू बनाया गया है। फिर लेबल में हम यहाँ पे देखें तो शेड्यूल एच की ड्रग है, वार्निंग देखी गई है वहाँ पे। तो शेड्यूल एच की वार्निंग ये रहती है कि जब भी उसको रिटेल में बेचा जाता है तो वैलिड प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको रिटेल में बेचा जाता है, बिना प्रिस्क्रिप्शन के ये मेडिकेशन जो है वो आपको नहीं मिलती। इवन कोई लेता भी है और उसके सीरियस साइड इफेक्ट होते हैं तो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। फिर अनकोटेड टाइप की ये टैबलेट रहेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लेबल पे लिखा है कि ये टैबलेट के ऊपर किसी भी प्रकार का कोटिंग नहीं है, अनकोटेड टाइप का टैबलेट है और ब्लिस्टर पैक में अवेलेबल है और एक ब्लिस्टर के अंदर आपको 15 टैबलेट्स जो है वो मिलती है। वर्किंग के बारे में समझते हैं तो ये मेडिसिन हमारी बॉडी में ऐसे केमिकल को ब्लॉक करता है जो पेन एंड सूजन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो मान लो कि कहीं पे ऐसी कंडीशन प्रोड्यूस होती है और कुछ ऐसे केमिकल रिलीज हुए कि उसके कारण वो जगह पे हो जाती है सूजन हो जाती है, इन्फ्लेमेशन हो जाती है और उसके कारण पेन हो रहा है। तो ये केमिकल्स को ब्लॉक कर देगी जिससे आगे जाके इन्फ्लेमेशन का जो प्रॉब्लम हो सॉल्व होता है। साथ में ये बॉडी के जो मसल्स को रिलैक्स करती है जिससे पेशेंट को काफ़ी जो है वो आराम मिलता है। तो यहाँ पे जो लिखा है कि ऐसे केमिकल जो रिलीज होते हैं जो सूजन के लिए रिस्पॉन्सिबल है उनको ब्लॉक कर देता और इस तरह से कैनाकॉट फॉर जो है वो काम करता है। डोज की हम बात करें तो उसकी रेंज है चार से लेकर बत्तीस एम जी पर डे, मतलब कि मैक्सिमम थर्टी टू एम जी जितना पूरे दिन में ले सकता है पेशेंट और मिनिमम चार एम जी जितना डोज भी लिया जा सकता है। और टैबलेट को बिना तोड़े उसको निगल जाना होता है एंड फ़ूड के साथ लेना होता है और मिल्क अवॉइड लेनी करना चाहिए अगर आप ये मेडिकेशन लेते हैं। बिकॉज़ इससे कारण क्या होता है कि अगर आप मिल्क के साथ ये टैबलेट को लेते हैं तो स्टमक अपसेट हो सकता है, एसिडिटी हो सकती है या फिर पेट में डिस्टर्बेंस जैसा हो सकता है। तो यूजुअली क्या होता है कि प्रिस्क्राइब जब किया जाता है तो दिन में दो बार लेने की एडवाइस रहती है और हर दो टैबलेट के बीच में एटलीस्ट छः से आठ घंटे का टाइम इंटरवल जो है वो रखा जाता है। प्राइस की हम बात करें तो जो लेटेस्ट प्राइस है दिसंबर 2023 के अकॉर्डिंग टू तो उसकी प्राइस रहेगी वन सिक्सटी रुपीज़ पंद्रह टैबलेट की। तो एक टैबलेट आपको अराउंड दस रुपये के आसपास या फिर ग्यारह रुपये के आसपास पड़ती है। तो यहाँ पे मैं फिर से रिमाइंडर देना चाहूँगा कि हमारी जो बुक है डिसीजन ट्रीटमेंट, बीमारी और उनका उपचार ज़रूर से परचेस करें। पूरी बुक यहाँ पे जो आप देख रहे हैं उस तरह से कलर वर्जन में अवेलेबल है। सभी बीमारियों के फोटोग्राफ्स आपको मिल जाते हैं, मेडिसिन के जो ब्रांड होते हैं उनके अच्छे से पिक्स आपको मिल जाते हैं, तो उसको ज़रूर से परचेस करें। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, एज वेल एज आप पिन कमेंट के अंदर भी कमेंट कर सकते हैं। आगे समझते हैं उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स। तो कैनाकॉट फॉर अगर लेता है कोई तो पेट में अपसेट जैसा आपको फील करता है, मतलब कि पेट में जलन जैसा फील होना, एसिडिटी जैसा फील होना, इंसोमनिया मतलब कि रात को लेट तक जो है वो नींद नहीं आती, पेट में इरिटेशन जैसा फील होता है, गट में भी जो मतलब कि जो हमारे इंटेस्टाइन्स है वहाँ पे भी इरिटेशन जैसा फील कर सकता है पेशेंट, सिर दर्द होना, डिजीनेस, टायर्डनेस मतलब कि नींद आना, थकान रहना, उबासी वगैरह लेते रहना और कमजोरी जैसा कुछ लोग महसूस करते हैं इसको लेने के बाद। इरिटेशन हो सकता है, वीकनेस आ सकती है, मतलब कि कमजोरी, थकान जैसा महसूस करना। फिर वार्निंग्स हम देखें तो कौन से कंडीशन में कैनाकॉट फॉर्ट को नहीं ली जाती, या फिर ऐसे पेशेंट कि जिनको ये टैबलेट प्रिस्क्राइब नहीं की जा सकती तो वो है एक पेप्टिक अल्सर्स के पेशेंट, या फिर किसी को पेप्टिक अल्सर है और या फिर पेप्टिक अल्सर की मेडिकल हिस्ट्री रही है तो उनको कैनाकॉट फॉर टैबलेट नहीं दी जाती। फिर सीवियर ऑस्टियोपोरोसिस के पेशेंट है, severe myopathy, viral infection, glaucoma and metastasizing tumours के जो पेशेंट हैं उनको ये मेडिकेशन नहीं दी जाती। अब प्रेगनेंसी कैटेगरी की बात करें तो सी है, तो जो प्रेगनेंसी कैटेगरी सी की दवाइयाँ होती है वो कम्प्लीटली अनसेफ होती है प्रेगनेंसी के दौरान, तो उनको अवॉइड करनी होती है प्रेगनेंसी के दौरान कि अगर कोई पर्सन प्रेग्नेंट है और ये टैबलेट प्रिस्क्राइब की जाती है तो वो गलत रहेगा, प्रेगनेंसी में ये मेडिकेशन को नहीं दी जाती। फिर जो ब्रेस्ट फीडिंग का जो पीरियड होता है बच्चों में उसमें भी ये नहीं दी जाती, मतलब कि जो बेबी है वो ब्रेस्ट फीडिंग कर रहा है तो उसको भी साइड इफेक्ट हो सकती है अगर उसकी मदर ये टैबलेट लेती है ब्रेस्ट फीडिंग पीरियड में, तो ये ध्यान रखना है।
ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस हम देखें तो यहाँ पे जो हम देख रहे हैं कि जो एंटी फंगल से इट्राकोनाजोल, कीटोकोनाजोल इसके साथ कॉम्बिनेशन में कैनाकॉर्ट को कभी भी यूज़ ना करें, बिकॉज ये दो ड्रग्स के बीच में ड्रग ड्रग इंटरेक्शन हो सकती है। टेलिथ्रोमाइसिन, रिफाम्पिसिन, क्लेरिथ्रोमाइसिन, फिर नेफाजोडॉन, थियोफाइलिन, डिजोक्सिन, फिनेटोइन, साइक्लोस्पोरिन के साथ ये ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस कर सकती है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो यहाँ पे क्लिक करके आप मेरा ये वीडियो भी देख सकते हैं कि जहाँ पे मैंने डिटेल इन्फॉर्मेशन दी है मेडिसिन्स और बीमारियों के बारे में। So good luck and all.